हलो दोस्तों वेल्कम बेक टो माई चानल दोस्तों अज आपका गल करांगे वाड करेले दी वेल दी दोस्तों गर्मिया देविचे लगाऊना ली बहुत ही वदिया ए इस सबजीयां दी वेल हैं जिन्हों एक छोटे-छोटे जिड़े करेले लग देने बस एस साइज देया छ जिन्हों वाड करेले कांथे ने गार्मिया देविचे के वर्दायन हुंदा वेल शूगर दें मरीजना वास्ते जिन्हों डाइब्डीज उन्थे हूं ना वास्ते बहुत वदिया हूंदे और ताकतवर बी हूं हूं दी आए सब्जी दे इननु कट के बनाने आपा जाड़ी दार वेल भी कहा देने जंगली जंगली करे ले भी कहा देने अनु अर अपान तुसे गर्मी अदे विच्छ पिछली वारी मैं जून दे मिनेच बीज लगाए सी और मैंनु जलाई अगस्त स्तंबर देर लास्ट तक मैंनु एदे विच्छो फ्रूटिंग मिल दी र अच्छी फ्रूटिंग ले रही हैं और डेली पांच तो दास्तो पंद्रा एडे साइज देखो करे ले निकले आंदेने जल्दी पाक जांदेने इना उन छेती नालो नाली ही तोड़ लें इसकर के ज्यादा नी लगए हो डेली देली जो भी हुंदेने हार्वेस्ट कार ल तुसी यहनु मईदे में नेच भी लगा दो ताम ही लगजेगी फिर थोड़े शेड दे विच रख देओ बीज लगाके ना शेड दे विच रख देओ जाता को थोड़ी बड़ी नी हो जांदी साथ तो अठेंच तक दी ओधो तक तुसी उन्हों तो पेना रख्यों हलकी अपने आप फ्रूटिंग देनी शुरू कर देनिया और मिट्टी दी गाल करिये दे वास्ते ता मिट्टी ओही सिंपल देशी खाद कंपोजड पाके तुसी यहनु क्रेल लें दी बेल नु जड़ा तुसी उगा साकते हो ठीक है ते यहनु छोटे-छोटे फिक्के पीले र अर यहनु अपशाए वगर गयरा वी तो आणनो कोई खास जरूत ने होंदी क्यों करेले यहनु यहनु पछास ने करदें लिकुड खाद पासाकते हो तुसी आणनो लागदा है तुसी प्रेव गयरा तुसी नीमदी कर साकते हो न्या किसी चीजी थी आधे कोई दर भी लगा दो पूल जो पर मिट्टी दोड़ी खाद योग तो होवे जीरे विचे तुसी यहनू बीजना मां जीरे विचे बीजना ठीक है एस साइज दे चोटी-चोटी देने इस तो बड़ा साइज हो सकता है पर एक डिक साइज देने और जरूर लगाओ गर्मियां दे विचे कत्राना वर्दान है एनू कटके प्याज पाके जिदाने तुसी फ्लेवर लाके ना चौने वो सिंपल टांग ना बन जान देने और बहुत टेस्टी बन दिया मैंनू सेकिंड टाइम लगाया और वदिया दे विचे मैंनो रिजल्ट मिल रहे है तक्के में लगी तो आनू म आड़ी वंगू फ्याल जान दिया ता मिलने आपा नेक्स्ट वीडियो ले तद तक ले गुडबाई